हाय एवरीवन, आज Weekend Tadka में मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ ब्रेड पकौड़ों की रेसिपी। ये छोटे पकौड़े हमने कैसे बनाए, क्यों बनाते हैं और कितना टाइम लगता है, आज ये सब कुछ मैं आपको इस रेसिपी में बताने वाली हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो please like, share and subscribe my channel friends. ये जो पकौड़े हैं ये अक्सर हम चाय के साथ बनाते हैं शाम के टाइम। बहुत ही ईजी इन्हें बनाना है, तो आइए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। सबसे पहले मैंने टू सर्विस स्पून बेसन ले लिया है। ये जो पकौड़े हैं ये बेसन से ही बनते हैं और इसमें बहुत कम मसाले डलते हैं, जैसे हाफ़ स्पून लाल मिर्च, हाफ़ स्पून अजवाइन और वन स्पून नमक और थोड़ी सी हल्दी। थोड़ी सी हल्दी मतलब वन फोर्थ स्पून। और इसको हम पानी में मिक्सअप कर लेंगे। अगर आपके पास दही हो तो आप उसमें दही भी ऐड कर सकते हैं। ये आपकी मर्ज़ी है कि आप दही डालना चाहें या पानी, दोनों में ही ये पकौड़े बहुत ही अच्छे बनते हैं और बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और क्रिस्पी भी बनते हैं। मैं इस पानी ही डाल रही हूँ, पानी डालकर ही मैं बता रही हूँ कैसे बनाते हैं। अच्छे से हम इसको मिक्सअप कर लेंगे और जब ये अच्छे से मिक्सअप हो जाएंगे तो साइड में हम रख देंगे टू टू थ्री मिनट्स के लिए। इतनी देर तेल गरम होता है, हम ब्रेड की कटिंग कर लेते हैं। ये मैंने ब्राउन ब्रेड यूज़ कर रही हूँ, ब्राउन ब्रेड ली है मैंने और ब्राउन ब्रेड को मैंने फोर पीसेस में कट कर लिया है। तो सेंटर में से हमने इसको काट लिया है और ऐसे हमने छोटे-छोटे पीसेस काट के रेडी करके रख लिए हैं अपने चॉपर बोर्ड पे। अब इतनी देर हमारा तेल भी गर्म हो चुका है। तो ये जो आज मैं पकौड़े बना रही हूँ ना, ये मैं सरसों के तेल में बना रही हूँ। सरसों का तेल बहुत ही अच्छा होता है खाने में, हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। तो हमने आज उसी में बना रहे हैं। तो अब क्या करेंगे, एक एक स्लाइस ब्रेड की उठाते जाएंगे और जो हमारा बेसन का जो बैटर है ना, उसमें हम दोनों साइड से अच्छे से इसे डिप कर लेंगे और फिर गरम-गरम तेल में इन्हें फ्राई करेंगे। हमेशा याद रखना, जब भी आप बनाएं तो आपका जो तेल आपने गरम करने के लिए रखा है वो अच्छी तरीके से गरम होना चाहिए। ठंडे तेल में आपके पकौड़े बिल्कुल भी नहीं बनेंगे। तो गरम तेल में हमने सारे ही ब्रेड के स्लाइसेस को अच्छे से हम डिप कर लेंगे दोनों तरफ से और साइड में से हम इनको अच्छे से बेसन से कवर अप कर लेंगे और फिर आप देख सकते हैं हम गरम-गरम तेल में इसे फ्राई कर लेंगे। अब स्टार्टिंग में तो हम इसे बिल्कुल भी नहीं हिलाएंगे क्योंकि अभी ये नीचे से थोड़ा इनको सेक लग जाए, उसके टू मिनट्स के बाद हम हल्के हाथों से इनकी साइड्स चेंज कर देंगे ताकि जो हमारे ये पकौड़े हैं वो दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो जाएँ, अच्छे से क्रिस्पी हो जाएँ, जब तक ये डार्क ब्राउन कलर के नहीं हो जाते हैं, जैसे हम नॉर्मल पकौड़े खाते हैं वैसे कलर के नहीं आते हैं, तब तक हम इन्हें अच्छे से ऑयल में फ्राई होने देंगे। और जब ये अच्छे से थोड़ी थोड़ी देर के बाद इनकी साइड्स हम उसके बाद चेंज करेंगे ताकि अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। ये चाय के साथ खाने में ना बहुत टेस्टी लगते हैं। अब आप देख सकते हैं ये पकौड़े रेडी हो चुके हैं। तो एक एक करके हम ये सारे पकौड़े सर्विंग प्लेट में बाहर निकाल लेंगे और ये आप शाम के टाइम चाय के साथ भी बना सकते हैं। कोई आपके घर गेस्ट आ गया है, कोई स्नैक्स बनाना है एकदम से आपको कुछ समझ नहीं आ रहा, तो आप उस चीज़ में इस ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं उस टाइम पीरियड में। तो हमारे ब्रेड पकौड़े बनकर रेडी हैं। केचप के साथ हम इसे सर्व करेंगे। शाम की चाय के के लिए ये बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है। आप ये रेसिपी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। और अगर आपने ये रेसिपी बनाई है, आपने क्या यूज़ करके बनाई है, कमेंट करके ज़रूर बताना मुझे। आपको ये रेसिपी कैसी लगी ये भी ज़रूर अपने व्यूज़ मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। मेरी वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and subscribe my channel friends. Thanks for watching my video.